तो चलिए आज हम क्या देखेंगे कि BCom सेकंड सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट जो आया है, इसके बाद उसका एग्जाम फॉर्म जो आज आया है मॉर्निंग में, उस एग्जाम फॉर्म में कौन से subject हमें चूज करने हैं। सबसे पहली बात, आपका अभी चूज करवा लिया जाएगा सेमेस्टर चार को भी और सेमेस्टर तीन दोनों ही देखने हैं। एसओएल के लिए मैं बता रहा हूं, कॉलेज के अंदर हर प्रोफेसर हर कॉलेज के रेगुलर में वो अपना देते हैं, भैया आप वहां बोलोगे ना मैं ये subject चाहिए, बोलेंगे हमारे पास टीचर नहीं, हम यही देंगे, लेना है लो नहीं तो फेल हो जाओ सीधा। तो वहां के लिए नहीं है ये, एसओएल के बच्चों के लिए काफी इसमें प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले बड़ी बेसिक सी बात है, आप गूगल पे जाओगे और एसओएल टाइप करोगे। एसओएल टाइप करते ही आपके पास ऐसा इंटरफेस आएगा। इस तरीके का इंटरफेस जैसे ही आता है आपके पास, आप टू बी कंटिन्यू करोगे। कंटिन्यू करने के बाद आपके पास स्टूडेंट पोर्टल का ऑप्शन आता है, मैं बता देता हूं। टू बी जैसे ही कंटिन्यू करा, यहाँ स्टूडेंट लॉगिन होगा, आपने लॉगिन कर लेना है। आपका लॉगिन में होता है एसओएल आईडी और बारकोड। सर जब एसओएल आईडी और बारकोड होता है ना तो बच्चे काफी परेशान होते हैं। पहली बार में विदाउट स्पेस डालना होता है, जब दोबारा एग्जामिनेशन फॉर्म पे जाते हो तो वहां पे स्पेस के साथ आपको एसओएल आईडी डालना पड़ेगा। इसके बाद आपके सामने ये पोर्टल आएगा। जैसे ही आप एग्जामिनेशन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपके सामने एग्जामिनेशन को दोबारा से देखिए, जब क्लिक करेंगे ना दोबारा पूछेगा, तो घबराना नहीं है कि सर दोबारा पूछ लिया लॉग आउट हो गया। लॉग आउट नहीं हुआ, वो एग्जामिनेशन के लिए पूछ रहा है। जैसे ही पूछेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। एग्जाम फॉर्म पे जैसे ही जाएंगे आप, क्लिक करेंगे हेयर, अच्छा एग्जामिनेशन पे आपके सामने फॉर्म खुल गया, नाम पता वो सारी चीजें बाद में। सबसे पहले हमारा सेमेस्टर थ्री के लिए कुछ कोर subject है सर, एचआरएम कोई ऑप्शन नहीं है तो लेना पड़ेगा, इसके बारे में कुछ बोलना नहीं है। इसके लिए कौन सी किताब लेनी है आपको, मार्केट के अंदर टेन ईयर भी अवेलेबल है और कुछ बुक्स भी है जो कि एसओएल के उसमें रेफरेंस में। एक बार मैं सारे subject के बुक्स के बारे में बता दूंगा मैं। अगला income tax कोई चॉइस नहीं है। अब तीसरे पेपर में भी आए थे, देखो जो कोर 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 लिखा है कोई चॉइस नहीं होता उसके अंदर, और मैनेजमेंट प्रिंसिपल तो इसके अंदर भी कोई चॉइस नहीं है। सर अगला पेपर अब चॉइस वाली बात में सबसे कंफ्यूजन है। स्किल एनहांसमेंट के लिए आपको ई कॉमर्स दिया गया और पर्सनल फाइनेंस एंड प्लानिंग दिया गया है। ई कॉमर्स और पर्सनल फाइनेंस प्लानिंग दो subject है। अब कुछ बच्चों में कोई और ऑप्शन आ, आ सकता है, तो आपको क्या करना है, जिसको जो subject लगता है कि ये मिल सकता है, डीयू जाइए और डीयू में बोलिए हमारे पोर्टल पे ये एक्टिवेट करिए, वो एक्टिवेट कर देंगे। पिछली बार भी ऐसा हुआ था, बहुत सारे बच्चों का by default personal tax planning आया, उसके अंदर ई कॉमर्स आया ही नहीं था, तो वो डीयू गए, डीयू के अंदर एप्लीकेशन लिखा, उनके पोर्टल में आ गया। तो ये चीजें रहती है। तो एक ई कॉमर्स है, एक पर्सनल फाइनेंस, तो मैं बच्चों को सजेस्ट करूंगा सर ई कॉमर्स ले लीजिए। पर्सनल फाइनेंस के अंदर पता है क्या है, मैथ्स भी आ जाएगा आपका, स्टेट्स भी, सारे सारा अकाउंट्स भी आ जाएगा, income tax सब कुछ आ जाता है। इसका स्टडी मटेरियल बहुत इजीली अवेलेबल नहीं होता, तो मैं आप सभी को एक ही गाइड करूंगा कि आप क्या ले लीजिए, ई कॉमर्स, ठीक है ना। ई कॉमर्स लेना है आपने, ई कॉमर्स का इजीली मार्केट में हर चीज अवेलेबल है। इसके बाद मनी एंड बैंकिंग, आपका यहां पे कहा गया any paper which not opt earlier, तो जो आपने पहले नहीं चूज किया होगा, पहले मनी और बैंकिंग आपने छोड़ दिया होगा, तो वो आपको आगे पढ़ाया जा रहा है, तो मनी और बैंकिंग लेंगे। ये भी थियोरिटिकल subject है, थोड़ा सा पार्ट प्रैक्टिकल है। तो सर ये था सारी बात कब के लिए, ये था हमारा सेमेस्टर थ्री के लिए। यहाँ आपने ई कॉमर्स चूज करना है और यहाँ पे ये करना है, बाकी बच्चों की मर्जी है, तीन में तो मैं सलाह दे नहीं सकता। अब आ जाइए सर चौथे सेमेस्टर में। चौथे सेमेस्टर भी अभी भरे भरवाएंगे वो। चौथे सेमेस्टर में अगर देखा जाए तो पहला है कोर, तो कोई ऑप्शन नहीं है सर, ये है कॉस्ट अकाउंटिंग जो कि हम पढ़ने वाले हैं। इसका बैच भी स्टार्ट हो जाएगा। कब से स्टार्ट होता है सर? जैसे आपके पेपर खत्म हो गए इंस्टेंट स्टार्ट हो जाता है बैच। दूसरा कोर है आपका बिजनेस मैथमेटिक्स, इसका भी बैच स्टार्ट हो जाएगा आपका यहाँ पे। तो ये दोनों तो टेंशन नहीं है, आपको प्रॉपर कोचिंग मिल जाएगी, तो ये कोर subject है। तीसरा अगेन आपका कोर subject है, ये है कंप्यूटर एप्लीकेशन एंड बिजनेस। जिसको टैली वगैरह का नॉलेज है, जिसने पढ़ा हुआ है, ठीक है, नहीं तो किसी भी यूट्यूब से आप टैली की क्लासेस लेके आप पूरे अच्छे से कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Paper number चार स्किल एनहांसमेंट। स्किल एनहांसमेंट के अंदर अगर देखा जाए तो क्या आ रहा है, साइबर क्राइम लॉ और कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम। तो कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम के अंदर यहाँ पे कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपके वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल भी आएंगे और कंप्यूटराइज अकाउंटिंग में टैली, बीजी जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो आएंगे। Cyber crime law, cyber crime law के मतलब जैसे कि मान लो आपने आ, कोई पोस्ट डाल दिया आपने फेसबुक के अंदर, और उस फेसबुक के आ, पोस्ट डालने की वजह से बहुत लोग उससे क्या हो गए, मान लेते हैं किसी ने सुसाइड कर लिया या किसी ने कुछ कर लिया, तो इसके लॉ बने होते हैं कि इंटरनेट आपको आज़ादी है टाइप करने का, लेकिन कुछ भी चीज़ें कहीं नहीं डाल सकते, तो उन सारी बात। तो दोनों subject में से अगर आप थियोरिटिकल बोलेंगे तो सर ये थियोरिटिकल है और दूसरा थोड़ा सा न्यूमेरिकल है। जिसने टैली वैली नहीं सीखा हुआ है तो ये साइबर क्राइम लॉ ले लें, जिसने टैली का कोर्स किया हुआ है, क्योंकि हम कभी ना कभी करे होते हैं कॉमर्स के बच्चे, तो सर वो दूसरा ले सकते हैं। अगली बात करते हैं एनी पेपर जो कि हमारे पास है पब्लिक फाइनेंस। सर बहुत खतरनाक subject है, इसको पहले ध्यान से पढ़िएगा आप। आ, इसके अंदर ऑप्शन दिया नहीं गया। पब्लिक फाइनेंस के अंदर भी आपको, अब यहां पे भी देखिएगा, यहां था पर्सनल फाइनेंस और यहां पब्लिक फाइनेंस, तो ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो मैंने देखे ना चौथे सेमेस्टर में रह गए हैं, मैं अभी से अवेयर कर देता हूं, देखो ऑप्शन तो है नहीं, लेना पड़ेगा, तो ज्यादा से ज्यादा बच्चे फेल हुए हैं पब्लिक फाइनेंस के अंदर सेमेस्टर चार के अंदर, जो पिछली बार के बच्चे थे। तो सर इसकी कोई क्लासेस भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ब्रैकेट में इकोनॉमिक्स जरूर लिखा है, लेकिन इकोनॉमिक्स का जैसा नहीं है, कुछ पार्ट इकोनॉमिक्स है, कुछ पार्ट अकाउंट्स है, कुछ पार्ट टैक्स है, तो इस तरीके से रहेगा। तो ये subject चॉइस है आपको। एक यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गाइड कर दिया और एक यहाँ पे ई कॉमर्स के अंदर गाइड कर दिया। अब यहाँ पे एक पर्सनल टैक्स प्लानिंग है जो कि रेगुलर में तो दिया जा रहा है, यहाँ नहीं दिया जा रहा है। एसओएल जाइए और पूछिए सर पर्सनल टैक्स प्लानिंग हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, उनसे बात करके आप कर सकते हैं। सर फीस वगैरह तो आप देख लेंगे, कौन बच्चा किसमें पास हो गया किसमें रह गया, वो सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। तो आज के वीडियो में कैसे फॉर्म भरना है और कौन से subject चूज करना है ये मैंने सिर्फ आपको बताया है। तो इसी तरीके से कौन से subject, चौथे subject के लिए तो हम चार में सोचेंगे, तीसरे subject में सर income tax की प्रॉपर क्लासेस चल रही हैं, जो बच्चे मेरे से पढ़ रहे हैं। income tax पंद्रह दिसंबर तक मेरी कोशिश है कि खत्म हो जाएगी सभी बच्चों का, बहुत बड़ा subject है तो आप उसको उसी के हिसाब से लें। बाकी एचआरएम सेल्फ करेंगे, मैनेजमेंट प्रिंसिपल सेल्फ, बाकी सारा सेल्फ ही करने वाला subject है आपका।
तो ठीक है, इसी तरीके से मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर मैं बताऊंगा आपको कि किस कौन कौन सी बुक रिकमेंडेशन है और कहां से पढ़ना चाहिए किस कंटेंट को जो थियोरेटिकल subject है।